अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ kadai paneer की रेसिपी। ये एकदम बहुत ही इजी kadai paneer recipe है, एकदम restaurant style और ढाबा स्टाइल बन के तैयार होती है और बहुत अच्छी स्पाइसी बन के रेडी होती है। तो बस अभी बज रहे हैं शाम के पाँच और मैंने थोड़ी बहुत क्लीनिंग कर ली थी। तो अब मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ kadai paneer बनाने के लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को ना इस तरह से क्यूब साइज़ में कट कर लिया है और एक मीडियम साइज़ का अनियन भी क्यूब शेप में कट कर लिया है। तो हम बस इसे इस तरीके से चॉप करेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। बस इसे अब हम कर देंगे साइड। और यहाँ पर ग्रेवी बनाने के लिए मैंने ना चार मीडियम साइज़ के टमाटर का इस्तेमाल किया है और यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत अच्छे ब्राइट रेड टमाटर हैं। आपको भी इसी तरह के टमाटर यूज़ करने हैं। जो खट्टे वाले टमाटर आते हैं ना वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं कढ़ाई मसाला। तो अब मैं यहाँ पर ने एक पैन गरम कर लिया है और उसमें ऐड किया है फोर टेबल स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून जीरा, टू टेबल स्पून सौंफ, हाफ़ टेबल स्पून लौंग और half table spoon black pepper और चार छोटी हरी इलायची मैंने ली है और एक बड़ा इलायचा और एक छोटा कलमी का टुकड़ा हमें ले लेना है। बस इसे हमने मीडियम टू हाई फ्लेम में सौटे करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। हल्का सा जब कलर चेंज हो जाए ना तब इसे ठंडा करके हमें ग्राइंड कर लेना है। अब ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई गरम की है, इसमें मैंने डाला है वन टेबल स्पून ऑयल। अब उसमें ना मैं तीन मीडियम साइज़ की प्याज को ना थोड़ा रफली चॉप करके या स्लाइस्ड भी आप काट सकते हैं। बस हमें इसे थोड़ा सौटे करना है और हमने इसे सॉफ्ट करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है या बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है। अब जो हमने चार टमाटर कट किए थे ना, देखिए मैं यहाँ पर उसे ऐड कर ले रही हूँ। आप ज़रूरी नहीं कि बहुत यहाँ पर टमाटर या प्याज को बहुत बारीक बारीक काटे, हमें क्या करना है बस इसे थोड़ा भूनना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और देखिए मैंने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून के करीब सॉल्ट भी ऐड कर दिया था, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैं ऐड करूँगी तीन कश्मीरी लाल लाल मिर्च। तो बस इन तीनों को हम अच्छी तरह से मीडियम टू हाई फ्लेम में ढककर पकाएंगे। देख सकते हैं आप सब कुछ एकदम सॉफ्ट अच्छा सा गल चुका है, बस हमें ब्राउन नहीं करना है। तो इसे एक प्लेट में निकाल के मैं ठंडा कर लूँगी। अब उसी कढ़ाई में मैंने वापस से तेल डाला है, हाफ टी स्पून साबुत धनिया, हाफ टी स्पून जीरा और दो तीन लौंग हरी इलायची को मैंने जब तेल गर्म हुआ ना तब डाल दिया है। जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाए ना तो मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच हरी मिर्ची अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और इसमें मैंने डाला है हाफ टेबल स्पून की हल्दी पाउडर और बस हाफ टेबल स्पून के करीब मैंने सॉल्ट ऐड किया है। बस इसे हमने अच्छे से भूनना है और जब ये अच्छे से भुना जाए ना तो जो टमाटर प्याज हमने सॉफ्ट किए थे ना बस उसकी हमने फाइन प्यूरी बनानी है और हम इसी स्टेज पर उसे ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जब तक ये मसाला अच्छी तरह से भुना रहा है ना तो मैं यहाँ पे दाल फ्राई बनाने के लिए ये बहुत ही सिंपल दाल फ्राई की रेसिपी। देखिए मैंने हाफ़ कप ली है तुअर दाल और मसूर दाल मिक्स करके। तो दो टमाटर और एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी प्याज मैं बस ऐसे ही पानी में ऐड कर दूँगी और ढक करना आपने इसे पका लेना है। तो दो सीटियाँ फुल फ्लेम में ले लीजिए और कम आँच पे रख दीजिए। तो देखिए मसाला यहाँ पर अच्छे से भुना चुका है और मैं यहाँ पे जो हमने कढ़ाई मसाला तैयार किया था ना, वो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून। तो इतना ही सफिशिएंट होगा। अगर आपको लगे तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, आप टेस्ट करके देख सकते हैं, पर मैं टू टेबल स्पून ही ऐड कर रही हूँ। तो बस जब ये थोड़ा सा भुना जाए तो मैं यहाँ पे डालूँगी हाफ़ टेबल स्पून के करीब देगी लाल मिर्च। ये स्पाइसी वाली लाल मिर्च है, अगर आपके यहाँ ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो आप वन टेबल स्पून के करीब ऐड कर सकते हैं। तो बस जो टमाटर, जो प्याज और शिमला मिर्च हमने काटी थी ना, बस उसे ही मैं अच्छी तरह से पैन में भून ले रही हूँ। और paneer मैंने लिया था साढ़े तीन सौ ग्राम, उसे भी अच्छी तरह से भून लेना है। तो जब हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से भुना गई है ना, तब हमने प्याज और शिमला मिर्च जो हमने बॉक्स शेप में काटी थी ना, बस मैं उस स्टेज पे उसे ऐड कर रही हूँ। और paneer जो हमने सौटे किया था इससे भी ऐड कर देंगे। तो बस इन तीनों को अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। और देखिए कितनी अच्छी दिख रही है हमारी ग्रेवी और कलर भी एकदम बहुत सेम आया है, जैसे रेस्टोरेंट पे मिलता है ना, बिल्कुल वैसा। तो बस अब मैं इसमें डालूँगी बारीक कटा हुआ धनिया और थोड़ी सी कसूरी मेथी मैं हाथ से ही ऐसे क्रश करके ऐड कर दूँगी। और ये क्रीम डालना ना बिल्कुल ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून के करीब अमूल का फ्रेश क्रीम ऐड किया था। तो बस हमारी ग्रेवी बनकर kadai paneer बनके है एकदम रेडी। तो आप ना ये kadai paneer की रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है, एकदम स्पाइसी और क्रीमी। तो अब मैं यहाँ पे चावल रेडी कर लेती हूँ, जिसके लिए मैंने टू दो बड़े चम्मच तेल ऐड किया, जिसमें मैंने वन टेबलस्पून जीरा और बस दो हरी मिर्चें ऐड करी। तो वन कप राइस लिया है मैंने, तो यहाँ पे वन कप राइस के लिए मैं कम से कम दो से ढाई कप ही पानी ऐड करूँगी। आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तो जैसे ही उबाल आ गया था ना, मैंने उसमें एक चम्मच सॉल्ट ऐड कर दिया था और थोड़ा बारीक कटा धनिया और बस सिंपली मैं चावल को ऐड कर रही हूँ। तो ये वाले ज़ीरा राइस ना बहुत ही सिंपल है, बहुत अच्छे बनकर तैयार होते हैं। तो फुल फ्लेम में थोड़ा पानी सूखे तक हमें पकाना है। और देखिए इस स्टेज पे ना आप इसकी आंच धीमी कर दीजिए और पाँच से सात सात मिनट धीमे आंच पे रखने के बाद आप चावल का बंद कर दीजिए। तो बस इसके बाद दाल भी हमारी कुकर में अच्छी तरह से बॉईल हो गई थी। तो दाल में तड़का देने के लिए मैंने एक पैन में ना वन टेबलस्पून ज़ीरा, हाफ़ टेबलस्पून राई और थोड़े से करी लीफ और दो साबुत मिर्चें और हाफ़ टी स्पून जिंजर और वन टेबलस्पून मैंने यहाँ ना यहाँ पे चॉप्ड गार्लिक ऐड किया है। बस हमें इसी तरह से इसे एक मिनट ही भूनना है, ब्राउन नहीं करना है। और जब ये अच्छी तरह से भुना जाए ना, तब अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर, वन टीस्पून के करीब लाल मिर्ची पाउडर।
बस थर्टी सेकंड हमने इसे भुना कि हम यहाँ पर डाल देंगे दाल। तो यहाँ पर मैं दाल को अच्छी तरह से ऐड कर दूँगी। फिर थोड़ा पानी वगैरह डाल के ना मैंने कसूरी मेथी और धनिया डाल के बस इसे पकने दिया। तो बस यहाँ पे हमारा झटपट वाला दाल तड़का, दाल फ्राई एकदम रेडी है। तो अब अरहम को तो लग गई थी भूख, तो मैं बस जल्दी से यहाँ पे पराठे रेडी कर लूँगी क्योंकि डिनर का टाइम हो ही गया है। तो ये जो kadai paneer की रेसिपी है ना, ये बहुत मतलब ये स्वीटर साइड में नहीं होती। जैसे कि अगर आपने रेस्टोरेंट में शाही paneer, मलाई paneer या मटर paneer भी जो बनता है ना, थोड़ा सा स्वीट ही बनता है। पर ये kadai paneer की जो रेसिपी ना बहुत स्पाइसी और मज़ेदार सी बन के तैयार होती है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रेवी बनकर रेडी हुई है। और बस इसे आपने बहुत पानी डाल के पतला नहीं करना है, ये थोड़ी थिक ग्रेवी में ही रहती है। तो बस यहाँ पर मैं खाना सर्व कर लेती हूँ। और इस kadai paneer की सब्ज़ी में जो हमने लास्ट में क्रीम ऐड किया था ना, वो एकदम ऑप्शनल है। अगर आप क्रीम नहीं भी ऐड करेंगे तो उसके बिना भी ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होती है। तो अगर आपके घर में कभी कोई पार्टी हो या कभी गेस्ट आए हो और अगर आपको वेज में कुछ अच्छा कुछ बनाना है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये ऐसी रेसिपी है जो बच्चों से लेकर बड़े सबको बहुत पसंद आती है। और अरहम के आप देख सकते हैं ये एकदम फेवरेट वाली paneer की सब्ज़ी है। तो बस यहाँ पे अभी अरहम ने कर लिया है डिनर और बस फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो या मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please like my recipe, like my video and subscribe my channel and share it. Thank you so much. Allah Hafiz.